आज हम बनाएंगे बिना कोई भी Eggs यूज़ किए ये eggless lady finger biscuits जो देखने में एकदम परफेक्ट लग रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छे बनते हैं ये। इन lady finger biscuits को ना आज हम अवन और कढ़ाई दोनों में बनाकर दिखाऊंगी मैं आपको। तो अगर आपके पास अवन नहीं है, कढ़ाई में भी एकदम परफेक्ट बनेंगे आपके ये lady finger biscuits. तो ज़रूर से ट्राई करिएगा इस रेसिपी को, ये आपको बहुत पसंद आएगी और मेरे साथ अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करिएगा। तो इन lady finger biscuits को बनाने के लिए ना सबसे पहले एक बोल में मैं यहाँ पर ले रही हूँ ये 100 ग्राम यानी कि आधा कप जितना Butter. मैंने अमूल सॉल्टेड Butter यूज़ किया है, आप अनसॉल्टेड Butter भी ले सकते हो। और आप देख रहे हो कि ये Butter जो है ये रूम टेम्परेचर के ऊपर है, मतलब बहुत ज़्यादा हार्ड या एकदम से मेल्टेड Butter हमें नहीं लेना है, ये थोड़ा सा सॉफ्ट है, इस तरीके का Butter हमें चाहिए होगा। और इसे हमें विप करना है, जिसके लिए आप हैंड विस्क यानी कि बलून विस्क ले सकते हो, नहीं तो इलेक्ट्रिक विस्कर है तो ये यूज़ कर लीजिए। मैं हैंड विस्क से करके दिखा रही हूँ आपको। और Butter को विप करेंगे जब तक कि ये एकदम लाइट और फ्लफ़ी हो जाएगा कलर और टेक्सचर में। अच्छा, वैसे तो ऑथेंटिकली जो lady finger biscuits हैं ना, इसे Butter के साथ ही बनाया जाता है, आप चाहो तो इसे देसी घी से भी बना सकते हो। तो Butter हमारा लाइट और फ्लफ़ी हो गया है कलर और टेक्सचर में। और इसके बाद ना अब हम इसमें ऐड करेंगे पिसी हुई चीनी। तो जितना Butter लिया था उतनी ही मैं इसमें चीनी ऐड कर रही हूँ, तो आधा कप जितनी इसमें पिसी हुई चीनी ऐड कर देंगे। और इसे एक बार फिर से विप कर लेंगे जब तक कि अब ये मिक्सचर जो है ना ये एकदम लाइट, क्रीमी और फ्लफ़ी हो जाएगा और इसमें क्रीम जैसे स्टिफ पीक्स बनने लग जाएंगी। तो बस इसे विप करने पर अभी आप देख रहे हो कि कितना एकदम लाइट कलर हो गया है, टेक्सचर में भी ये लाइट है और एकदम क्रीम जैसे स्टिफ पीक्स बन रही हैं इसमें। तो हमें इतना विप कर लेना है इसे। अच्छा, अभी इस मिक्सचर को मैं एक साइड पर रख रही हूँ क्योंकि सबसे पहले हम अपने मोल्ड और कढ़ाई को तैयार कर लेंगे। तो biscuits को बनाने के लिए ना आप कोई भी एल्यूमिनियम का मोल्ड ले सकते हो। मैंने यहाँ पर ये स्क्वायर मोल्ड लिया है। इसकी जगह पर आप चाहो तो एल्यूमिनियम ट्रे या फिर कोई स्टील की थाली या ट्रे भी ले सकते हो। बस जो भी मोल्ड आप ले रहे हो ना उसे पहले ऑयल से ग्रीस कर लीजिए और फिर इसमें बटर पेपर लगा लेंगे। तो हमारा ये मोल्ड तैयार हो गया है। अच्छा, कुछ cookies को ना मैं आपको ओवन में भी बनाकर दिखाऊंगी, जिसके लिए मैंने यहाँ पर ये एल्यूमिनियम की ट्रे ली है। इसे भी उसी तरह से ऑयल से ग्रीस करके बटर पेपर लगाना है। तो हमारी ये ट्रे भी तैयार हो गई है। और इसके बाद अब हम सबसे पहले अपनी कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख देंगे biscuits बनाने के लिए। तो कोई भी मोटे तले की कढ़ाई लेकर ना आप चाहो तो इसमें नमक डालना चाहते हो तो वो भी डाल सकते हो, नहीं डालना है तो डायरेक्ट स्टैंड रख दो और इसे ऊपर से ढक के हम इसे मीडियम फ्लेम के ऊपर 10 मिनट तक गर्म कर लेंगे। और इसके बाद अब ये जो Butter और चीनी को हमने विप करके रखा था इस बोल के ऊपर अब हम रखेंगे एक छन्नी और इसमें डालेंगे 1 कप जितना Maida. मैं आज इसे मैदे से बना रही हूँ, आप सेम क्वांटिटी गेहूं के आटे की भी ले सकते हैं। और आधा छोटा चम्मच इसमें जाएगा baking Powder और 1 पिंच, आप देख रहे हो कि बिल्कुल 1 पिंच जितना मैं इसमें डाल रही हूँ बेकिंग सोडा। और क्योंकि मैंने सॉल्टेड Butter यूज़ किया है इसलिए मैं नमक नहीं डाल रही हूँ, अगर आप अनसॉल्टेड ले रहे हो तो 1 पिंच नमक डाल दीजिएगा। तो सारी चीज़ों को छान लिया है और इसके बाद ना अब हम इसे एक स्पैचुला के साथ बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से मिक्स करेंगे।
अच्छा, मैंने इसमें थोड़ा सा एसेंस डालना भूल गई थी, तो आधा छोटा चम्मच जितना मैं इसमें Vanilla Essence ऐड कर रही हूँ। तो बस इसे एक बार अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। हम इसे स्पैचुला से इसीलिए मिक्स कर रहे हैं क्योंकि हमें इसका डो जैसा आटा गूंधना नहीं है, बस हमें इसका एक पाइपेबल डो बनाना है, इसीलिए हम स्पैचुला से मिक्स कर रहे हैं। और अभी ये काफ़ी ड्राई है, इसको पाइपिंग कंसिस्टेंसी में लाने के लिए अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके दूध ऐड करेंगे। दूध हमेशा ना थोड़ा-थोड़ा करके ही ऐड करिए biscuits के डो में, और जितनी ज़रूरत हो उतना ही ऐड करिएगा। तो मैंने तीन टेबलस्पून दूध ऐड किया और अभी आप देख रहे हो इस डो की कंसिस्टेंसी, ये स्मूथ भी है, पाइपेबल कंसिस्टेंसी में है, तो हमें कुछ ऐसा डो बना लेना है। तो बस हमारा ये biscuits का डो बनकर तैयार हो गया है। अब हम एक ग्लास में सबसे पहले एक पाइपिंग बैग लगाएंगे और इसमें इस डो को फिल करेंगे। और इस पाइपिंग बैग में मैंने आगे कोई नोज़ल भी नहीं लगाई है, मैं सिर्फ पाइपिंग बैग लेकर बस इसमें ये डो डाल रही हूँ। और इसके बाद अब हम इस पाइपिंग बैग को बस आगे से कट कर लेंगे। lady finger biscuits बनाने के लिए आपको कोई स्पेशल नोज़ल वगैरह की ज़रूरत नहीं है, आप सिंपल सा पाइपिंग बैग लेकर बस इस तरह से कट कर लीजिए। मुझे थोड़ा सा छोटा लग रहा था कट, तो मैं थोड़ा सा और कट कर रही हूँ। और इसी के साथ हमारा ये पाइपिंग बैग तैयार हो गया है। अब हम इससे अपने lady finger biscuits बनाएंगे, जिसके लिए सबसे पहले ये जो मोल्ड हमने तैयार करके रखा था ना, इसमें अब हम इस तरह से अपने इस डो को पाइप करेंगे। तो जितने भी लंबे या छोटे biscuits आप बनाना चाहते हो ना, वैसे आप इन्हें पाइप कर लीजिएगा। वैसे ये जनरली थोड़े लॉन्ग लेंथ में होते हैं, बट मैं अपने अकॉर्डिंग लेंथ बना रही हूँ इसकी, आपको जैसे चाहो वैसे बना लीजिएगा। और हाँ, थोड़ी थोड़ी दूरी के ऊपर ही इन डो को हमें पाइप करना है, क्योंकि बेकिंग के टाइम पर ये फैलेंगी तो हमें थोड़ी जगह रखनी है। अच्छा, अब इसके बाद इन biscuits की शेप को प्रॉपर सेट करने के लिए ना अब हाथों को थोड़ा सा गीला कर लेंगे। नॉर्मल पानी लगा लीजिए हल्का फिंगर्स पर और बस हल्का हल्का से इसे टच करते हुए इसको एक प्रॉपर सी शेप दे देंगे। तो इसी के साथ अब हमारा ये मोल्ड तैयार हो गया है। और इतनी देर में अब ये जो कढ़ाई हमने गर्म होने के लिए रखी थी ना, अब ये भी काफ़ी अच्छे से गर्म हो गई है। तो केयरफुली अपने इस मोल्ड को हमें इसमें रख देना है और इसे ऊपर से ढक के अब हम इसे बिल्कुल लो फ्लेम के ऊपर बेक करेंगे तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट तक। cookies की टाइमिंग ना हमेशा थोड़ी आगे पीछे हो सकती हैं, क्योंकि थिकनेस के ऊपर, फ्लेम के ऊपर ये चीज़ें डिपेंड करती हैं। तो आप एक बार पंद्रह मिनट के बाद इसे एक बार चेक कर लीजिएगा। अच्छा, अब थोड़ी सी cookies को मैं आपको अवन में भी बनाकर दिखा रही हूँ, जिसके लिए अब ये जो ट्रे हमने तैयार करके रखी थी उसी तरह से इसमें भी हम अपने डो को इस तरह से पाइप कर लेंगे। थोड़ी थोड़ी दूरी पर करना है और इसकी शेप को भी थोड़ा सा सेट कर लेंगे। और इससे पहले मैंने अवन को ऑलरेडी गर्म होने के लिए रखा हुआ था एक सौ अस्सी डिग्री पर दस मिनट के लिए। और अब हम इस गर्म अवन में अपने इन biscuits को रख देंगे और इन्हें हम बेक करेंगे एक सौ साठ डिग्री के ऊपर, एक सौ साठ डिग्री के ऊपर तकरीबन दस से बारह मिनट तक। अगेन टाइमिंग्स थोड़ी सी आगे पीछे हो सकती हैं। तो सबसे पहले अब हम अपनी कढ़ाई वाली cookies को चेक करेंगे, जिसे रखे हुए मुझे पूरे अठारह मिनट हुए हैं।
वाओ, आप देख रहे हो कि कितना अच्छे से ये फैल गई हैं, कितनी यमी लग रही हैं ये cookies देखने में। अच्छा, पता कैसे चलेगा कि cookies हुई हैं या नहीं? तो अगर आप ध्यान से देखोगे कि साइड्स पर आपको इसके हल्का सा कलर चेंज हुआ दिख रहा होगा। और बिल्कुल केयरफुली अगर आप इन cookies को उठाओगे ना, बिल्कुल केयरफुली उठाइएगा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गर्म और एकदम सॉफ्ट हैं। और नीचे का सरफेस चेक करिए आप इसका, तब आपको दिखेगा कि नीचे से ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी हो गई हैं। तो इसका मतलब है कि हमारी ये cookies बेक हो गई हैं। तो बस इस मोल्ड को अब हम निकाल कर थोड़ी देर के लिए एक साइड पर रख देंगे। cookies को पहले अच्छे से ठंडा हो जाने देना है और फिर ही हम इसे डीमोल्ड करेंगे क्योंकि ये अभी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। इसके बाद अब ये जो अवन में हमने रखी थी, इसे रखे हुए मुझे पूरे 11 मिनट हुए हैं और आप देख रहे हो कि कितना अच्छे से ये फूल गई हैं। काफ़ी अच्छी लग रही है ये देखने में। अवन में ऊपर से भी काफ़ी अच्छा कलर आ जाता है और जब आप नीचे का सरफेस चेक करेंगे तो ये भी परफेक्टली गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी हो गया है। तो इसका मतलब है कि ये वाली cookies भी तैयार हो गई हैं। तो बस इन्हें भी पहले अच्छे से ठंडा हो जाने देंगे क्योंकि ठंडा जैसे जैसे हो जाएंगी ना, ये अच्छे से क्रिस्पी हो जाएंगी। तो बस इसी के साथ फाइनली तैयार हो गई हैं आज की हमारी ये lady finger biscuits. आप देख रहे हो कि देखने में ही कितने यमी लग रहे हैं ये। तो एक एक करके अब मैं आपको इनको डीमोल्ड करके दिखाती हूँ। तो सबसे पहले ये कढ़ाई वाले जो biscuits हमने बना कर रखे थे, ठंडा होने के बाद आप देख रहे हो कि मोल्ड से भी इजीली अलग हो जाएंगे और नीचे का सरफेस देख रहे हो आप कितना एकदम परफेक्ट गोल्डन ब्राउन कलर आया है इसमें। हाँ, क्योंकि ये cookies कढ़ाई में बनी है तो ऊपर से थोड़ा कलर नहीं आ पाएगा, बट टेस्ट में और टेक्सचर में कोई डिफरेंस नहीं होता इन cookies में। तो आप इस तरह से ये eggless lady finger biscuits अब घर पर बना सकते हैं, बहुत आसान है इन्हें बनाना। तो अब इन lady finger biscuits को आप इसी तरह से अपनी टी कॉफ़ी के साथ एंजॉय कर सकते हो या फिर इससे बनाइएगा वो क्लासिक वाला tiramisu. अच्छा, अगर आपको वो tiramisu with homemade mascarpone cheese के साथ बनाना सीखना है तो प्लीज़ मुझे बताइएगा वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में, मैं आपके साथ उसकी रेसिपी शेयर कर दूँगी। और अब इन biscuits का एक बार अंदर का टेक्सचर चेक करिए आप, तो एकदम परफेक्ट जाली है और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और एकदम क्रंची बने हैं। आवाज़ सुनिए आप, तो है ना एकदम क्रिस्पी। अच्छा, इन lady finger biscuits के ऊपर अब थोड़ी सी Powdered Sugar डस्ट करेंगे जैसे ऑथेंटिकली की जाती है। और फाइनली फाइनल तैयार हो गए हैं हमारे ये eggless lady finger biscuits. इन biscuits को आप किसी एयरटाइट कंटेनर में डाल के स्टोर भी कर सकते हो, ये काफ़ी देर तक ख़राब नहीं होंगे। तो इन्जॉय करिए इन lady finger biscuits को और मेरे साथ अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करिएगा। पिक्चर्स इन सारी रेसिपीज़ के आप मेरे इंस्टाग्राम पे शेयर कर सकते हो। और रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।